नमस्कार दोस्तों, आज आपका फिर से स्वागत है। आप जानते हैं कि अभी हम एक बुक पढ़ रहे हैं you can negotiate anything written by Herb Cohen. इस बुक को ऑलरेडी हम टू टाइम्स पढ़ चुके हैं। ये जो थर्ड टाइम्स हम पढ़ रहे हैं तो इस समय मैंने इसमें जो जो अच्छी चीज़ हमें लगी उसको आपसे शेयर कर रहा हूँ। इसमें आज जो हम पढ़ रहे हैं, जो आपसे शेयर करने जा रहे हैं, वह हम विनर से रिलेटेड बात करने की कोशिश कर रहे हैं। विजेता कौन होता है? आप लोगों को लगता होगा कि जो युद्ध होता है उसमें जो जीतता है, जो बैटल होता है, जो वॉर होता है, उसमें जो जीतता है वही विनर होता है। पर इस बुक में ऐसा कहा गया है कि ये सोचना कि जो बैटल में जीतता है वही विजेता होता है, यह भ्रम है, है ना। तो आज हम बात करेंगे विनर कौन होते हैं, है ना, विनर कौन होते हैं। इस विनर को और अच्छी तरह से समझने के लिए आज हम एक कंटेक्स्ट की भी बात करेंगे। कंटेक्स्ट मतलब जानते हैं, संदर्भ। कंटेक्स्ट मतलब संदर्भ। जब आपको संदर्भ समझ में आ जाए ना, तब आपको उस टॉपिक को समझना बड़ा ही आसान हो जाता है। तो आज हमारे लिए जो कंटेक्स्ट है वह है 1971 का भारत वर्सेस PAKISTAN के बीच जो वॉर हुआ है वो ये कब हुआ था? तो इकहत्तर में हुआ था और 16 दिसंबर को, है ना, सिक्सटीन्थ दिसंबर को लगभग तिरानवे हजार पाक की आर्मी भारत के सामने सरेंडर कर दिया था। इसके ठीक आठ मंथ बाद, है ना, इसके ठीक आठ महीने बाद, कब, लगभग आप कह सकते हैं दो जुलाई को एक समझौता हुआ, शिमला समझौता। शिमला समझौता हुआ था। उस समझौता में क्या हुआ? 16 दिसंबर को उन्नीस सौ इकहत्तर को इतनी बड़ी सेना जब भारत के सामने सरेंडर किया, विश्व में अभी तक इतनी बड़ी सेना का या इतना बुरी पराजय किसी भी देश का नहीं हुआ कि तिरानवे हजार सैनिक ने आत्मसमर्पण किया। और ठीक आठ महीने बाद शिमला जब समझौता हुआ भारत और PAKISTAN के बीच में, तो उसमें जितनी बुरी हार PAKISTAN का हुआ था उसके तुलना में वो बहुत ही सम्मानजनक समझौता करके चला गया। भारत जितने बड़े स्तर पे विजयी हुआ था उतने बड़े स्तर पे इस समझौता का जो टेबल था, निगोशिएशन का जो टेबल था, इसमें भारत ने इस इतने बड़े स्तर के विजयी को भुना नहीं पाया और भारत बहुत कुछ हासिल नहीं कर पाया। तो ये जो निगोशिएशन चल रहा था, कब? सेकेंड जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को इसको जब समझ जाएंगे आप, तब आपको समझ में आएगा कि जो विनर होता है वो कौन होता है। तो सबसे पहले हम इस किताब को जो लिखा गया है इसको थोड़ा सा और अच्छी तरह से देखते हैं कि इसमें क्या-क्या बात कहा गया है। सबसे पहले ये कहा गया है, ट्रेडिशनली परंपरागत रूप से यह माना जाता है कि जो रिवार्ड्स है, मतलब जो उपलब्धि है, प्रिज्यूमली मतलब ऐसा एज्यूम किया जाता है कि उसको जाता है go to those possessing the great talent, dedication and education. जिस व्यक्ति के पास ग्रेटेस्ट टैलेंट हो, डेडिकेशन हो और एजुकेशन हो, वही विजयी होता है, वही विजेता होता है, वही उपलब्धि हासिल करता है। ट्रेडिशनली ऐसा माना जाता है। तो इसका मतलब तीन चीज़ की बात किया गया है इसमें। तो याद रखिएगा, कहता है कि क्या पहला होना चाहिए ग्रेटेस्ट टैलेंट, ग्रेटेस्ट टैलेंट होना चाहिए पहला। दूसरा कहता है कि आपको डेडिकेशन होना चाहिए, और तीसरा कहता है एजुकेशन होना चाहिए। एक चीज को हमेशा याद रखिएगा, जब भी हम एजुकेशन की बात करें, इस एजुकेशन में दो चीज आएगा ही आएगा, एक नॉलेज आएगा और तीसरा स्किल आएगा। बिना स्किल के एजुकेशन का कोई वैल्यू नहीं है, बेकार है। इसलिए मैं अपने बहुत सारे दोस्तों को बोलता हूं कि अगर आपने शिक्षा प्राप्त की है तो उसका मार्केट वैल्यू क्या है। मार्केट वैल्यू जितना भी आपके पास एजुकेशन है उसका मार्केट वैल्यू होने के लिए आपको स्किल होना बहुत ज़रूरी है। इसका मतलब एजुकेशन का मतलब है combination of knowledge and skill both, clear. तो कहता है कि ये तीन चीज़ अगर है आपके पास तब आप मतलब एज ए ट्रेडिशनली माना जाता है कि आप आ, मतलब उपलब्धि हासिल कर सकते हो। इसी बुक में एक बात और कह रहा है यहीं पे, but life has disillusioned, life has disillusioned those who hold that virtue and hard work will triumph in the end. कहता है कि लाइफ हैज डिसइल्यूजन्ड, यहाँ पे लाइफ का मतलब होता है कि प्रैक्टिकल लाइफ में जो हम डेली जीवन जीते हैं उस जीवन में वो जो हमारा लाइफ है वह डिसइल्यूजन मतलब एक तरह का मोह भंग कर दिया उन लोगों का जो यह विश्वास करते हैं कि ये जो वर्च्यू है, ये जो तीन चीज़ की मैंने बात किया कि ग्रेटेस्ट टैलेंट होना चाहिए, डेडिकेशन होना चाहिए और एजुकेशन होना चाहिए, ये जो वर्च्यू है, है ना, ये वर्च्यू और साथ ही साथ कहता है क्या, तो हार्ड वर्क, मतलब ये आपका चौथा चीज हो गया। इसका मतलब ये क्या हो गया कि ये जो वर्च्यू है greatest talent, dedication, education and साथ ही साथ जो हार्ड वर्क करने की कैपेसिटी है, क्षमता है, ये जिसके पास होगा वह विजेता होगा। इसको लेकर के हमारा जो लाइफ का एक्सपीरियंस है, लाइफ में जो हम देखते हैं, जीवन में जो घटना घटती है, उसके उससे जो हम समझदारी बनती है, तो ऐसा लगता है कि ये बात अधूरा है, ये हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। तो ये राइटर बोलते हैं तो फिर हंड्रेड परसेंट सही क्या है? अगला लाइन बोलते हैं, the winner seem to be people who not only are competent but also have the ability to negotiate their way to get what they want. देखिएगा एक वर्ड यहाँ पे दिया हुआ है कंपिटेंट। कंपिटेंट इसका मतलब है ये चार चीज जिसके पास होगा वह कंपिटेंट होगा। याद रखिएगा, कंपिटेंट, कंपटीशन, कंपिटेंसीज। अगर आप कंपटीशन में बैठ रहे हैं, आप सब कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, आप जीवन ही कंपटीशन है, तो इस कंपटीशन में आपके पास जो कंपिटेंसीज के क्वालिटी होनी चाहिए वो होना चाहिए, ग्रेटेस्ट टैलेंट होना चाहिए, डेडिकेशन होना चाहिए, एजुकेशन होना चाहिए एंड द हार्ड वर्क होना चाहिए। ये सब होंगे तब आप कंपिटेंट होंगे। लेकिन ये राइटर बोलते हैं कि सिर्फ कंपिटेंट होने से आप विनर नहीं बन सकते हैं। कंपिटेंट के साथ साथ आपके पास होना चाहिए ability, A B I, ability to negotiate. Ability to negotiate होना बहुत ज़रूरी है। एबिलिटी टू निगोशिएट होना चाहिए। कैसा? Their way to get what they want. आप जो चाहते हैं उसको प्राप्त करने के लिए आपका वे, तरीका किस चीज को लेकर के, तो निगोशिएट करने का तरीका होना चाहिए। आपका अपना एक तरीका होना चाहिए कि जो आप चाहते हैं वो आपको मिले। आप इस तरह से निगोशिएट करो कि जो आप चाहते हो वो आपको मिले। यह एबिलिटी आपके पास होना चाहिए। जब आपके पास कंपिटेंट करने की एबिलिटी होगा, क्षमता होगा, जब आपके पास कंपिटेंसीज होगा, मतलब आप कंपिटेंट हैं, साथ ही साथ एबिलिटी टू निगोशिएट है, तब आप क्या बनेंगे? तो विनर बनेंगे। ये बात यहाँ पे कहा गया है। अब हम उस कहानी की ओर चलते हैं जो कहानी हमने आपको सुनाया था, कंटेक्स्ट में थोड़ा सा बताया था।
कि 1971 में जब 16 दिसंबर को तिरानवे हजार पाक सैनिकों ने सरेंडर कर दिया था, उसके आठ महीने के बाद सेकेंड जुलाई को शिमला में एक समझौता हुआ। इस शिमला के समझौता में वहां पे PAKISTAN का एक बहुत ही मंझा हुआ ब्यूरोक्रेट्स था जिसका नाम था अजीज अहमद। क्या नाम था? तो अजीज अहमद, अजीज अहमद, ये अजीज अहमद थे जो वहाँ के प्रशासनिक अधिकारी थे, एक डिप्लोमेट्स थे। उन्होंने बहुत तैयारी के साथ भारत में आया था। साथ ही साथ याद रखिएगा, उस समय में जो पीएम थे PAKISTAN के वो जुल्फिकार अली भुट्टो थे, जो बेनजीर भुट्टो के पिता थे। और बेनजीर भुट्टो ने एक बुक लिखा था जिसका नाम था डॉटर ऑफ द ईस्ट, है ना, डॉटर ऑफ द ईस्ट। इस किताब को लिखने वाली बेनजीर भुट्टो थी और बेनजीर भुट्टो भी अपने पिता जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ शिमला समझौता में आई थी। और उस पूरे डेलीगेशन को जो लीड करने वाला ब्यूरोक्रेट था वो अजीज अहमद था। और पूरी तैयारी के साथ जुल्फिकार अली भुट्टो आया था, क्योंकि तिरानवे हजार सैनिक जिसका समर्पण कर दे तो उस सरकार का पूरे PAKISTAN में प्रेस्टीज का सवाल था। तो ये पूरी तैयारी के साथ आया था कि समझौता जब हम करेंगे तो जितनी बुरी तरह से हम हारे हैं उतना बुरी तरह से हम समझौता में, समझौता जो भी होगा हमें, जो कि बहुत बुरी तरह से हमारे लिए एक प्रेस्टीज का सवाल होगा कि हम समझौता में भी हार गए, तो वो नहीं होने देंगे। इसलिए पूरी तैयारी के साथ आया था। लगभग मोर देन 80 डेलीगेट्स, मतलब मेंबर थे इसके डेलीगेशंस में। ये तो कहानी हो गई PAKISTAN का। उस समय में भारत की तरफ से जो इस पूरे समझौता का जो ब्लूप्रिंट तैयार कर रहे थे, ड्राफ्ट कर रहे थे, वो थे डीपी धर। डीपी धर, इसका पूरा नाम है दुर्गा प्रसाद धर। वास्तव में 1971 का जो लड़ाई है उसमें भारत को जो कहा गया था कि आप ये जो PAKISTAN और बांग्लादेश के बीच जो युद्ध चल रहा था उस समय के पूर्वी बांग्लादेश, बंगाल, पूर्वी PAKISTAN कह सकते हैं, उसमें भारत को इंटरफेयर करना चाहिए। ये डीपी धर साहब का इसमें बहुत बड़ा रोल था, ठीक है। तो ये बहुत तैयारी के साथ भी उस समझौता में पार्टिसिपेट करने वाले थे, पूरा तैयारी कर लिए थे, लेकिन ऐन वक्त पे यह बीमार पड़ गए, ऐन वक्त पे ये हो गए बीमार, और उसके जगह पे आए कौन? आए इसके पास परमेश्वर नारायण हक्सर, जिनको शॉर्ट में बोला जाता है पी एन हक्सर।
ये साहब कौन थे? इंदिरा गांधी का लगभग छह साल तक प्रिंसिपल सेक्रेटरी रह गए थे। ये भी ब्यूरोक्रेट्स थे और डिप्लोमेट्स थे। कहानी क्या होता है, इस व्यक्ति के दिमाग में एक बात था, वह था वारसाई की ट्रीटी। 1914 में जो युद्ध समाप्त हुआ था, फर्स्ट वर्ल्ड वार, इसमें जो वारसाई की ट्रीटी हुआ था वह जर्मनी के लिए बहुत ही शर्मनाक था। और इसी शर्मनाक ट्रीटी समझौते शर्त को एक तरह का मुद्दा बना करके हिटलर ने पूरे जर्मनी में जनता को एग्रेसिव कर दिया और धीरे-धीरे वो जर्मनी के सत्ता पे काबिज हो गया। और इस तरह से 1939 में जो सेकेंड वर्ल्ड वार शुरू हुआ उसका एक बहुत बड़ा कारण ये वारसॉ का ट्रीटी है। ये इस व्यक्ति के दिमाग में था, इसीलिए वह कोई भी ऐसा समझौता करने से बचना चाहते थे जो PAKISTAN को घुटने पे ला दे और आगे चल करके यही मुद्दा एक अलग नए युद्ध का कारण बने। ठीक है, ये कहानी था इस पी एन हक्सर साहब के दिमाग में और उस समय में पी एन हक्सर साहब ही उन सारी चीज़ों को लीड कर रहे थे। यहाँ तक तो कहानी हो गया। PAKISTAN में कई दौर, PAKISTAN और भारत के बीच में कई दौर की वार्ता हुआ। क्लियर, लगभग लगभग समझौता जो है वो नहीं हो रहा था। जो सीज फायर लाइन और लाइन ऑफ कंट्रोल क्या कहा जाए, इस पे एक मुद्दा अटक गया था। लगभग समझौता लगभग समझिए कि नहीं हो रहा था। पूरे दोनों देश में एक तरह का मायूसी था, क्या होगा नहीं होगा। लास्ट में इंदिरा जी और ये भुट्टो साहब दोनों पर्सनल मीटिंग करना चाहे। उस पर्सनल मीटिंग में इन दोनों की आपस की बातचीत होनी थी, कोई और उसमें पार्टिसिपेट नहीं करना था। अब याद रखिएगा, एक रूम में दोनों का मीटिंग चल रहा है, ये पूरा होस्ट, ये होटल है, इस होटल में कुछ लोग अंदर हैं, कुछ लोग बाहर हैं। तो जो बाहर के लोग थे PAKISTAN के, उनका ध्यान बार-बार अंदर ही लगा रहता था कि क्या हुआ नहीं हुआ। तो बाद में ये अंदर के जो लोग थे वो बोले, देखो अगर PAKISTAN के फेवर में ट्रीटी हुआ तो हम बोलेंगे कि बेटा हुआ, बेटा हुआ है। अर्थात ये ट्रीटी अगर भारत के PAKISTAN, PAKISTAN के फेवर में होगा तो हम बोलेंगे बेटा हुआ है, इसका मतलब तुम समझ जाना कि PAKISTAN के फेवर में हुआ है। बाद में जब ट्रीटी हो गया फाइनली, तो ये बाहर आया और बोला PAKISTAN के दूसरे डेलीगेट के मेंबर से कि बेटा हुआ है, और PAKISTAN में खुशी का माहौल था।
यहाँ पे जब इंदिरा गांधी और जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच में जब समझौता चल रहा था, बातचीत चल रहा था, तो दिक्कत क्या आई है जो बाद में हम लोगों को पता चला, इन दोनों के बीच में जुल्फिकार अली भुट्टो बहुत ही तेज था, चालाक था, शातिर था। इंदिरा गांधी और उनमें क्या बात हुई, इनका कोई भी रिटर्न डॉक्यूमेंट्स नहीं है, ये सारे ओरल है, है ना, ये सारे ओरल है। अब जब ओरल है, रिटर्न है ही नहीं, तो उस पर आप आगे क्या कर सकते हैं? ये बात समझ में नहीं आ रहा है कि इंदिरा गांधी जो कि बहुत ही पैनी नज़र वाली थी, शातिर थी, समझदार थी, बहुत ही डिप्लोमेसी का बहुत ज़्यादा ज्ञान था, इनसे ये गलती कैसे हो गया? इसका मतलब मैं टू द पॉइंट ये कहना चाहता हूँ, भारत ने 1971 का जो युद्ध है वो तो जीत गया, लेकिन 1972 में जब निगोशिएशन हो रहा था, कहाँ पे, तो शिमला में, वहाँ पे भारत अपने अनुकूल जितनी बड़ी विजय थी उसके तुलना में उतना मतलब उस लायक समझौता नहीं कर पाया। मतलब ये है, अगर कंपेयर करके देखिएगा तो PAKISTAN उस निगोशिएशन के टेबल पे भारत से जीत गया, जबकि वो बहुत बुरी तरह से हारा था। अर्थात आपके पास कितना भी कंपिटेंसीज हो, ये जो मैं कंपिटेंसीज की बात कर रहा था, कंपिटेंट हैं आप, बहुत कंपिटेंट हैं, लेकिन अगर आपके पास एबिलिटी टू निगोशिएट नहीं है तो आप विनर नहीं होंगे। यही बात इस बुक में समझाया गया है कि अगर आप विनर बनना चाहते हैं, the winner seems to be the people who not only are competent but also have the ability to negotiate their way to get what they want. मतलब आपको निगोशिएशन करना आना बहुत ज़रूरी है। यही बात इस बुक में, क्या होता है निगोशिएशन, कैसे होता है निगोशिएशंस, क्या-क्या कंडीशंस हैं निगोशिएशन के, क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं निगोशिएशंस के, इन सारे चीज़ों का हम बारीकी से एक-एक करके बात करेंगे। आज हम आपसे सिर्फ ये कहना चाह रहे हैं, अगर आप विनर बनना चाहते हैं तो अगर आपके पास ग्रेटेस्ट टैलेंट है, डेडिकेशन है, एजुकेशन है, हार्ड वर्क है, तो सिर्फ इसके बल पे आप विनर नहीं बन सकते हैं। आपके पास निगोशिएशन करने का एबिलिटी होना बहुत ज़रूरी है, ताकि आप जो चाहते हैं उसको अपने तरीके से प्राप्त कर लें। यही बात मैं आज आपसे डिस्कस किया। मुझे उम्मीद है कि आपको ये अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you dear.